नमस्ते विद्याक्ति मित्रो आज हम जिस तरह से कोरोना वाइरस से लड़ रहे हैं और उस अवसर पर जब हम घर में बेठे वे हैं तो किस तरीके से हमको प्रकुरती दिखाई देती हैं और प्रकुरती की जो सुन्दरता है वो कैसी है इस बारे में जो विचार मेरे मन में आ और यह मैं आपके साथ में शेयर करना चाहते हूं बाटना चाहते हूं इस कविता को मैंने नाम दिया है अवसर ठीक है जल में थल में नभ मंडल में जो विचर रहे निडर होकर जल में थल में नभ मंडल में जो विचर रहे निडर होकर हवा में वायू यान नहीं जल में अ न तो हवा में वायू यान दिखाई तेरे, न जल में कोई नाओ, न सड़क पर कोई गाड़ियां जिनके चाक होते हैं, कितना सुन्दर जल है थल है, न भहेवन है और उपवन है, कभी न देखा था एसा, द्रश्य यहां हर्षण में है, आओ मुक्त हम भी उड़ले, यहां प जब तक तन है जब तक मन है सुन्दर्ता की सुन्दर्ता जिसकी कोई सीमा ही नहीं कितना सुन्दर जीवन है अब हवा में उड़ने को मन है मन करता है पंची बन जाऊं दूर गगन में उड जाऊं पंख खोल कर मैं भी देखूं जो बंधे थे उनको हवा देदू जलमे थलमे और वायू में मन भर जीलू इस आभा में फिर यहा उसर मिले न मिले दुनिया फिर बंद पड़े न पड़े यहाँ पे इस कविता का मर्म है कि फिर यहाँ अवसर मिले न मिले दुनिया फिर बंद पड़े न पड़े विद्याती मित्रो और जो भी इस कविता को पड़ने वाले लेखने वाले है अगर आपको मेरी यह कविता पसंद आई हो तो प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर लिखे इसे लाइक करे और शेयर जरूर करे और कमेंट करके मुझे बताए धन्यवाद मित्रो नमस्ते